आपकी पत्नी जब ढोड़ी का गाना सुनते हुए तो कुछ तो कहती होंगी कि अरे बहुत अश्लील गा रहे हैं, थोड़ा-सा अच्छा साफ-सुथरा भी गा सकते हैं। pawan singh की 5-5 4-4 बीवियाँ हैं, तो इस पे क्या कहना चाहेंगे? उन लोगों को क्या रिप्लाई करना चाहेंगे? एक गाना कल bhojpuri के पावर स्टार pawan singh का आया है, रोवेले रघुराई, आपने सुना? chandan chanchal जी, आप पे आरोप लगता है कि chandan chanchal हमेशा सिर्फ और सिर्फ गंदगी को फैलाते हैं, अच्छे गाने को नहीं गा रहे।
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं, मगर वो अच्छे गाने नहीं देखते हैं लोग। अरे कि प्रभु श्री राम जी के अरे कैले शुभ काम के, कि प्रभु श्री राम जी के कैले शुभ काम के, अरे कि लंका में जाई के सीता जी के जियारा जुड़ा गइल देखी हनुमत गोसाई के। हे राम सीता जी के जियारा जुड़ा गइल देखी हनुमत गोसाई के।
और अभी हमारे साथ जो शख्स बैठे हैं वो हर ट्रैक्टर, हर हर मतलब हर ऑर्केस्ट्रा में अभी सबसे ज्यादा बजने वाले गायक chandan chanchal जी हैं। इनका नाम मतलब अभी के डेट में सबसे ज्यादा इसलिए पॉपुलर है क्योंकि भैया ये जब से ढोढ़ी पे गाना गा रहे हैं तब से भैया एकदम हिट हैं और सुपर डुपर हिट है। तो आइए chandan chanchal जी से मिलाते हैं। तो कैसे हैं chandan chanchal?
मैं बहुत बढ़िया हूँ और BFC news और पब्लिक एंटरटेनमेंट सब दर्शकों को मेरा प्रणाम है और आपका स्वागत है।
और पब्लिक एंटरटेनमेंट। अच्छा, कैसे हैं आप?
मैं बहुत बढ़िया हूँ, आप कैसे?
मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। अभी फिलहाल आपका शादी हुआ है, तो कैसा एक्सपीरियंस रहा शादी करके?
एक्सपीरियंस कैसे कही, रो रो तो रो रो पता चली, सबके होला, सब भगवान के दया से सब अच्छा हुआ।
जी जी।
सब कलाकार भैया के लाइफ के माध्यम से thanks बोलता नहीं कि जितना भी हमारे कलाकार भैया आइनी घरे हमरा भाई खातिर, आजीवन भाई खातिर भी भाई खड़ा रही। तो न्यूज के माध्यम से कलाकार भैया सभी भैया के दिल से धन्यवाद देता नहीं कि आप सब चंचल के आप सब इतना चाहनी, प्यार इतना देहनी, आप सब एक जुटान रहा, माहौल बन रहा है bhojpuri जगत में। और हमारा शादी में पूरा हर प्रकार के आ, कलाकार सब आई रहनी है, जब भैया सब आई रहनी।
मैंने इसलिए ऐसा क्वेश्चन पूछा क्योंकि शादी के पहले इंसान हमेशा खुला खुला रहता है, लेकिन अब सा-, सेट पे भी आते होंगे तो हमेशा दो चार कॉल आ ही जाता होगा पत्नी का कि कहाँ है, कैसे हैं, इसलिए तो इ-, इन सब के बीच दिनचर्या कैसे बदल रही है आपकी?
हाँ तो बस बहुत अच्छा चल रहा है, ईश्वर की कृपा है, सब बढ़िया चल
अच्छा अच्छा, आपकी पत्नी जब ढोड़ी का गाना सुनते हुए तो कुछ तो कहती होंगी कि अरे बहुत अश्लील गा रहे हैं, थोड़ा सा अच्छा साफ सुथरा भी गा सकते हैं।
रहा है। ऐसा कुछ नहीं है, मान लीजिए गाना बजाना है, वो ऑलरेडी जानता है सब, आप भी जानते हैं, पूरा दर्शक हमारे जान रहे हैं कि उस गाना को सुनते हैं लोग, तो पूरा दर्शक प्यार देते हैं हमारे।
अच्छा, आपने अभी बोला कि शादी में सब अतिथिगण लोग आए थे, आपके बड़े सुपरस्टार लोग भी आए थे, लेकिन सबसे अनोखा पल वो था जो bhojpuri के power star pawan singh video call किए थे।
हाँ,
तो उनके लिए क्या कहना चाहेंगे?
बस उनका मेरा आभार है, दिल से धन्यवाद है कि भैया हमको इतना प्यार देते हैं, चाहते हैं। और बड़े भैया हैं, हमको कभी भी भाई के समान प्यार देते हैं। उनका तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ भैया कि इतना हमको प्यार देते हैं और उनके टीम के सभी सदस्य हमको मानते हैं, प्यार देते हैं।
अच्छा, आपको बड़े भैया बहुत प्यार करते हैं, आपके उनके टीम वाले भी बहुत प्यार करते हैं, लेकिन उनके टीम पे आरोप लगाया जा रहा है, उनके टीम पे ऐसा ऐसा आरोप लगाया जा रहा है कि वो अपने माता से मिलने नहीं देते, कोई ऐसा लोग कहता है कि उनके माता से मिलने देते, pawan singh की पाँच पाँच चार चार बीवियां हैं, तो इस पे क्या कहना चाहेंगे, उन लोगों को क्या रिप्लाई करना चाहेंगे?
देखिए, इस मुद्दा में हम कुछ बोलना नहीं चाहते। मैं अपना हूँ, मैं अपना गाता हूँ, आप अपने पब्लिकों को झुमाता हूँ, बस उतना ही मैं जानता हूँ। आप अपना हमारा दर्शक इतना प्यार देते हैं, आशीर्वाद देते हैं, मैं उनको एंटरटेन एंटरटेन कराता हूँ, बाकी हम किसी के बारे में कुछ नहीं बोल सकते।
अच्छा, एक चीज़ बताइए, pawan singh जी के बाद सबसे ज़्यादा यदि अभी के डेट में कोई बजने वाला ग्राउंड लेवल पे गायक है तो वो chandan chanchal है, तो इस पे कितना गर्व फील होता है कि अरे छोटा सा chandan chanchal आज पूरे बिहार पूरे यूपी में गर्दा मचाया हुआ है।
तो वो सब मेरे चाहने वालों के हैं जो चंचल को इतना प्यार देते हैं, आशीर्वाद देते हैं। बस मैं चाहूँगा आजीवन आप सबका प्यार आशीर्वाद हमें मिलता रहे और आप सबका आशीर्वाद पाता रहूँ और आप सबों को एंटरटेन कराता रहूँ।
अच्छा, chandan chanchal जी को बहुत अ, देखा जाता है, मुकेश सहनी जी के साथ देखा जाता है। आप जो मलाह समाज से हैं वो हमेशा देखते हैं कि मुकेश सहनी जी आपके साथ रहते हैं, तो क्या भविष्य में ऐसा भी है कि अ, अ, chandan chanchal भी जी भी चुनाव लड़ने वाले हैं?
देखिए, हर कलाकार अपना अपना अ, एक नेता लेके चलते हैं, तो हमको इतना बड़े भाई की तरह वो हमको मानते हैं, आशीर्वाद उनका भी हमेशा मिलता है। हमारे सारे समाज का हर कलाकार, हर समाज के आदमी हमें प्यार देते हैं, हमें हर समाज का गाना सुन भाई सब हैं जो मेरे को सुनते हैं, प्यार देते हैं, तो कहीं ना कहीं उनका सपोर्ट बहुत रहता है, आशीर्वाद रहता है और हमेशा मिलते जुलते रहते हैं, पार्टी ऑफिस में जाते रहते हैं, वीआईपी पार्टी, और हमको मतलब एक छोटा है ना अपना छोटा भाई की तरह हम प्यार देते हैं, आशीर्वाद देते हैं।
अच्छा, एक गाना कल bhojpuri के पावर स्टार pawan singh का आया है, रोवेले रघुराई, आपने सुना?
मैं सुना, बहुत गाना अच्छा लगा और सब दर्शकों से अपील भी करता हूं कि आप सबसे कर जोड़ के विनती है कि इस गाने को आप सब प्यार दीजिए और प- ए, रघुराई रोवेले गाना मतलब दिल जीत लिया है, वो आजीवन गाना बजने वाला है।
अच्छा, कैसा लगता है जब pawan singh देवी गीत गाते हैं, भक्ति गीत गाते हैं और वो दस साल पहले वाली फीलिंग्स आती है, दस साल पहले वाली भक्ति गीत आती है कि जैसे निमिया के गछिया, मतलब बहुत सारे गा- गीत जो अमर है pawan singh के, और वैसे टाइप के गाना गा रहे हैं, तो लगता होगा ना कि bhojpuri में कोई कलाकार है जो bhojpuri को आगे बढ़ाने का काम कर रहा है, और bhojpuri को अभी तक ऑस्कर अवार्ड गाने के रूप में नहीं मिला गया, तो ये सोचता है कि pawan singh को कहीं ये गाने को ऊपर मिला मिला जाए।
नहीं, ये गाना बहुत बेटर लगा और मैंने देखा कि बहुत कम समय में अभी तक चार पाँच मिलियन तक चला गया, तो कहीं ना कहीं दर्शक अच्छे भी हैं, लोग जो अच्छे गाने को सुनते हैं सब, और सब अ, दर्शक सब गाना का प्यार आशीर्वाद समय समय से देते हैं।
भक्ति का माहौल भक्ति में।
एगो एगो गाना आपका लेकिन बहुत ज्यादा बज रहा है, लीची वाला, वो थोड़ा सा गाना सुना देते तो पब्लिक को बहुत मजा आता।
हाँ। हाँ, अभी आइल बाटे वेव म्यूजिक के चैनल पे बाटे, अभी ट्रेंड करता, सबे रील बनावतानी भाई सबे के तहे दिल से धन्यवाद।
हाँ।
प्रियांशु भाई का म्यूजिक बा और बा गाना।
हम्म।
अरे की गाल कटवलू बेवपारी से, जाके ओठ कटवलू पलादारी से, कि गाड़ी वाला लिही का नीची ये गोरी, कि तहरा लीची में के रस कमन खींचिए गोरी, तहरा लीची में के रस कमन खींचिए गोरी। अभी लीची पूरा लहलहाता चलता बाजता वेव म्यूजिक पर पूरा अभी प्यार मिल रहा बा आशीर्वाद।
हम्म। chandan chanchal जी हमेशा दुअर्थी गानों पे एकदम फेमस है, एकदम लगता है कि chandan chanchal जी नहीं,
नहीं दो अर्थ ही नहीं है। मान लीजिए कलाकार हैं और हमारा दिल में होता है कि अपने क- चाहने वालों को हमेशा एंटरटेन कराऊं, हमेशा अ, मतलब वो हमको प्यार आशीर्वाद दे, बस यही है।
लेकिन chandan chanchal जी आप पे आरोप लगता है कि chandan chanchal हमेशा सिर्फ और सिर्फ गंदगी को फैलाते हैं, अच्छे गाने को नहीं गा रहे।
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं। मैं गाना गाया था, अच्छे गाना भी गाया हूँ, हे राम आया था एक, मगर वो अच्छे गाने नहीं देखते हैं लोग लोग। एक गाया था मैंने, एल्बम था वो हे राम, भक्ति गाना था वो, वो इतना सुंदर गाना था कि मैं क्या बताऊं, एक लाइन में गाऊंगा। हम्म, अरे कि प्रभु श्री राम जी के अरे कैले शुभ काम के, कि प्रभु श्री राम जी के कैले शुभ काम के, अरे कि लंका में जाई के सीता जी के जियारा जुड़ा गइल देखी हनुमत गोसाई के। हे राम सीता जी के जियारा जुड़ा गइल देखी हनुमत गोसाई के।
क्या बात है, ऐसे गानों को आप लोग सपोर्ट करेंगे तो chandan chanchal जी भी कभी दुअर्थी गाना नहीं गाएंगे, यदि ऐसे गाने को सपोर्ट करेंगे।
ये गाना आया था, नहीं ये गाना गाया था, मतलब वो नहीं सुने हैं लोग, नहीं देखे हैं लोग, बट हे राम आप सब सर्च करिएगा और बहुत जल्दी मैं भक्ति भी लेकर आ रहा हूँ, भजन गाऊंगा और चार पांच गाना भी बना हुआ है हनुमान जी का।
अच्छा, बोलबम आ रहा है, बोलबम बोलबम आ रहा है और बोलबम इस इस बार दो महीनों का आ रहा है, तो इसमें कितना गाना और कैसे कैसे टाइप का गाना chandan chanchal जी का आ रहा है?
हाँ, कांवर भी आ रहा है। हम्म। देखिए गाना हर प्रकार का आता है, ड्राइवर पे भी आता है, कांवरिया बम सब गाते हैं लोग, हर प्रकार का गाते रहते हैं, हर प्रकार का माहौल है। करीब बीस गाना अभी तक मैंने रिकॉर्ड किया हूँ, जो कि दस गाना इधर लॉन्च होगा फर्स्ट सावन में, तब सेकंड में वो रिलीज होगा।
किसी को जीने नहीं देंगे क्या आप? क्या कि pawan singh के बाद खाली आपका ही नामे आ रहा है। देख रहे हैं, जब भी जो भी देखा जाए, चाहे आप कोई बारात में चले जाइए, चाहे कोई अ, ट्रैक्टर पे देख लीजिए, सिर्फ और सिर्फ chandan chanchal जी बज रहे हैं।
नहीं यार, बस चाहने वालों को प्यार है, दिल से धन्यवाद है, आशीर्वाद का प्रतीक्षा है, आप सब ऐसा ही बनाए रखे आशीर्वाद। अभी एंगल म्यूजिक पे भी आ रहा है, बहुत बढ़िया गाना, एक लोकगीत शाहिद राइटर साहब लिखे हैं और उनका गाना बहुत अच्छा है, एक एंगल म्यूजिक पे आएगा, जो आप सब अखड़ा में सुनेंगे वो गाना, वो अच्छा बजने वाला है।
गाइएगा मत, नहीं तो चोरी हो जाता है।
अभी नहीं गा पाऊंगा उस गाने को, जैसे रिलीज होता है तो मैं आऊँगा, एंगल म्यूजिक के चैनल पे आएगा।
हाँ, बहुत चोरियों का मामला आते रहता है। और जाते जाते बस एक सवाल पूछना चाहूंगा, bhojpuri में विवाद बहुत होता है, लेकिन मैं विवाद पे क्वेश्चन नहीं करूंगा। मैं ये चीज पूछना चाहूंगा कि bhojpuri हमारी एक कब होगी, कब bhojpuri में लोग आएंगे, दूसरे कलाकारों को सपोर्ट करेंगे, कब bhojpuri ऐसी आएगी कि bhojpuri को मूवियों को सपोर्ट किया जाएगा। bhojpuri में ऐसा नहीं देखा जाता कि कोई कलाकार दूसरे कलाकार को प्रमोट करे, कोई कलाकार दूसरे कलाकार को अच्छे गाने को प्रमोट करे। सिर्फ और सिर्फ bhojpuri इंडस्ट्री में लड़ाई चलते रहती है और छोटे छोटे गायकों का छोटे छोटे गायकों का गाना पे व्यूज नहीं जाता। तो इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
बस हम तो उस सब में नहीं रहते हैं, मैं अपना काम पे फोकस करता हूँ। मैं ऑलरेडी अपना काम में बिजी रहता हूँ और मेरे को सब दे, हम देख भी नहीं करते हैं कि क्या होता है क्या नहीं। और जहाँ तक बात है गाने का, तो मैं अ, गाने का भी मैं रील बना बना कर डालता हूँ। मैं सब जि- जो मेरे को दिल से मानते हैं, मैं भी दिल से मानता हूँ। और सब भैया का कभी कभी मैं रील बनाता हूँ, दीपक दिलदार भैया हो गए, उनका भी गाने का रील बनाया, डालता रहता हूँ सब भाई का भी।
तो ये थे हमारे साथ chandan chanchal जी। तो मैं आप सबको बता दूं कि इन्होंने बहुत अच्छा अच्छा भी गाना गाया है, तो प्लीज उस गाने को सपोर्ट करिएगा, ताकि तभी तो कहीं ना कहीं bhojpuri में अच्छे अच्छे गानों का प्रमोशन हो पाएगा।
हाँ। आ कांवर आवता धुआं धुआं कइले बा, रेडी रहे के बा।
हम्म।
आ डीआरएस म्यूजिक पर आप सब एकरा के देखम, आ आशिको पर आवता तो बहुत जल्दी
तो पूरा धुआं धुआं हो जाए, पूरा आशिक आशिक हो जाए। तो बस थोड़ा दिल थाम के बैठिए।
गांजा के आशिक बा।
हाँ, तो अब देखिए मैटर चोरी हो जाएगा, फिर मत बोलिएगा कि यहाँ से काट दीजिएगा वहां से काट दीजिएगा।
नहीं नहीं, हाँ ना ना, कुछ मतलब पब्लिक को बता दूं भाई सबको जो चाहते हैं।
हाँ। हम्म।
गांजा के आशिक आ रहा है अभी, गांजा एक धुआं धुआं कइले बा डीआरएस पर।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप सब तैयार रही कांवर के में, आप सब एक साथ सब झूमी कांवरिया बम संगे सब कोई।
हम्म। हम्म।
यही
तो बस ये थे हमारे साथ chandan chanchal जी। तो इनको भी आशीर्वाद दीजिए और हमको भी आशीर्वाद दीजिए। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद, जय bhojpuri.
प्रणाम।